हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका गाइड में। दोस्तों, आजकल फेस्टिव सीजन चल रहा है, बैक टू बैक सेल्स चल रही है, डिस्काउंट ऑफर चल रहे हैं ई कॉमर्स वेबसाइट्स पे, और इसी समय स्कैमर्स एक्टिव हो जाते हैं और कस्टमर्स को टारगेट करते हैं। अभी देखिए, हाल ही में फिर से एक नया स्कैम शुरू हो गया है। इसके बारे में आप जानकारी रख लीजिए और दूसरों को भी शेयर कर दीजिए ताकि उनके साथ कुछ इस तरीके का स्कैम ना हो, अगर हो रहा हो तो वो बच सके। तो दोस्तों, ये स्कैम क्या है? Flipkart pay later account scam, और इसके थ्रू लोगों को फंसाया जा रहा है, उनको चूना लगाने की कोशिश करी जा रही है। तो दोस्तों, अगर आपका फ्लिपकार्ट अकाउंट है, आप फ्लिपकार्ट का इस्तेमाल करते हैं कोई ऑर्डर करने के लिए, कोई चीज़ खरीदने के लिए, तो आपको टारगेट किया जा सकता है। और ये कैसे किया जा रहा है दोस्तों, लोगों के पास कॉल आ रही है और बताया जा रहा है कि फ्लिपकार्ट कस्टमर केयर एग्जीक्यूटिव है ये, और ये लोग इसलिए कॉल कर रहे हैं क्योंकि आपके Flipkart Pay Later account से सस्पिशियस एक्टिविटी हो रही है। अब बहुत से लोग Flipkart Pay Later के बारे में नहीं जानते ये क्या चीज़ है, तो वो जान लें, मैं उनको थोड़े में बता देता हूँ कि Flipkart Pay Later एक ऐसा फीचर है जो कि फ्लिपकार्ट ने कस्टमर्स को दिया है कि इसकी मदद से कस्टमर्स क्या कर सकते हैं, वो किसी भी प्रोडक्ट का ऑर्डर कर सकते हैं और पैसा बाद में पे कर सकते हैं। अब ये जो फीचर है ये वही लोग इस्तेमाल कर सकते हैं, वही लोग इसका फ़ायदा उठा सकते हैं जिन्होंने ये फीचर लिया, इसका अप्रूवल लिया, जिसके लिए डॉक्यूमेंट्स लगते हैं। और उसका बहुत फ़ायदा ये है कि इसमें कोई भी एडिशनल चार्जेस नहीं लगते हैं, आपको बाद में पैसा देना पड़ता है, फ्लेक्सिबल पेमेंट होता है और सिंगल क्लिक चेकआउट प्रोसेस होता है, ईएमआई कॉस्ट होता है, बहुत से ऐसे बेनिफिट होते हैं जैसे कि आपका इंस्टेंट रिफंड हो जाए। तो इस तरीके का सुविधा ये फ्लिपकार्ट देता है। तो ये जो कॉल आ रही है ये फ्लिपकार्ट यूजर्स को आ रही है और हो सकता है आपका फ्लिपकार्ट पे अकाउंट ना भी हो तब भी आपके पास कॉल आए, क्योंकि जिनको इसकी नॉलेज नहीं है वो तो यही समझेंगे कि ये फ्लिपकार्ट के बारे में ही सिर्फ बात कर रहा है, तो इसलिए ये लोग फंस सकते हैं। तो इसमें करते क्या है, ये लोग स्कैमर लोग कस्टमर केयर एग्जीक्यूटिव बनकर आपको कॉल करते हैं और कहते हैं कि आपके Flipkart Pay Later से कोई सस्पिशियस एक्टिविटी हो रही है, किसी चीज़ का ऑर्डर दिया जा रहा है, सस्पिशियस ट्रांजैक्शन हो रहा है। इसको रोकने के लिए आपको जैसा हम बता रहे हैं वैसा करिए, वरना फाइनेंशियल डैमेज हो सकता है आपको। अब उसके लिए ये लोग आपको कुछ नंबर डायल करवाएंगे। जैसे ही आपने उस नंबर को डायल किया तो एक कोड आएगा, एक नंबर आएगा कुछ डिजिट का, और वो ओटीपी रहता है, और उसको ये लोग कहते हैं कि आप हमें बता दीजिए तो जो सस्पिशियस एक्टिविटी वो रुक जाए। जैसा ही आपने उसको बताया तो आपका Flipkart Pay Later account जो है वो हैक हो जाएगा। फिर उस अकाउंट का इस्तेमाल करके जो भी ट्रांजैक्शन हो, जो भी ऑर्डर हो, आपको चूना लगाया जा सकता है। तो आप सतर्क रहें, ऐसा कोई भी कॉल आए, ओटीपी मांगे ऑनलाइन, किसी को भी नहीं देना है, वरना आपके साथ फ्रॉड हो जाएगा। चाहे वो अमेजॉन कस्टमर केयर एग्जीक्यूटिव बन के आपसे ओटीपी मांगे या कोई भी बहाने से ओटीपी मांगे, कोई भी कोड मांगे, चाहे जिस फॉर्म में हो, आपको कुछ शेयर नहीं करना है, वरना आपके साथ फ्रॉड हो जाएगा। अगर फ्रॉड हो गया तो आप फ्लिपकार्ट को कांटेक्ट करें, उसको बताएं, आप साइबर क्राइम में रिपोर्ट करवाएं। ये सब चीज़ आपको करनी पड़ेगी अगर आपके साथ फ्रॉड हो गया। और इस वीडियो को शेयर करके दूसरे लोगों तक पहुंचाएं ताकि वो लोग इस आने वाले दिवाली और भी त्योहारों में बेवकूफ़ ना बन सके। तो दोस्तों, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाएं। अगर अच्छी लगी तो लाइक कर दें, चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर दें ताकि आगे आपको इसी तरीके की अपडेट्स मिलती रहे। तो फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।